क्या आप भी चाहते हैं कि आपके बाल घने, काले, लंबे और शाइनी हो जाएं, लेकिन आप कंफ्यूज हैं कि आप कौन सा हेयर ऑयल यूज़ करें? तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि हम बालों में कौन सा हेयर ऑयल यूज़ करें। साथ ही वीडियो के एंड में हम लोग बात करेंगे कि हेयर ऑयल अप्लाई करते समय लड़के और लड़कियां क्या मिस्टेक्स करते हैं जिनसे कि उन्हें हेयर ऑयलिंग का पूरा फ़ायदा नहीं मिल पाता।
फैशन और स्टाइल के चलते हम लोग बालों पर कई तरीके के केमिकल प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं। कई लोग बालों को कलर करवाते हैं, कई लोग उन्हें कर्ल करवाते हैं और कई लोग बालों को स्ट्रेट करवाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं इन सब चीज़ों से बाल बहुत कमज़ोर हो जाते हैं और बाल रूखे हो जाते हैं और ऊपर से पॉल्यूशन की मार, उससे तो बाल बिल्कुल बेजान हो जाते हैं। तो ऐसे में हम अपने बालों की केयर किस तरीके से करें?
तो इस हेयर ऑयल को बनाने के लिए हम सबसे पहले five to six table spoon के करीब ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल करते हैं। ऑलिव ऑयल को हम हिंदी में जैतून का तेल भी बोलते हैं। और साथ ही हम five to six table spoon के करीब ही कोकोनट ऑयल यूज़ करेंगे। मैं यहाँ पर पैराशूट का कोकोनट ऑयल यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो किसी और ब्रांड का कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इस्तेमाल करेंगे कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल को हम हिंदी में अरंडी का तेल बोलते हैं और ये ऑयल आपको मेडिकल स्टोर पर ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। ये ऑयल थोड़ा थिक होता है तो हम इसकी क्वांटिटी थोड़ा कम रखेंगे, यानी कि अगर हमने five to six table spoon के करीब ऑलिव ऑयल और कोकोनट ऑयल लिया है तो हम उसमें one table spoon castor oil ही यूज़ करेंगे। और अब हम यूज़ करेंगे विटामिन ई के कैप्सूल्स। विटामिन ई के कैप्सूल्स भी आपको मेडिकल स्टोर पे इजीली मिल जाएंगे। टेन कैप्सूल्स का ये एक पैकेट आता है जिसमें से हमें सिक्स कैप्सूल्स ही यूज़ करने हैं। अब हम एक सेफ्टी पिन की हेल्प से इन कैप्सूल्स को पोक करेंगे और इनके अंदर का ऑयल इस बोल में निकाल लेंगे। तो आपको क्या करना है, इन सारी चीज़ों को जितनी क्वांटिटी मैंने बताई है एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेना है। और फिर उसके बाद अगर आपके पास एक खाली बॉटल रखी हो तो उस बॉटल में इस हेयर ऑयल को फिल कर लेना है। और जब भी, भी आप हेयर ऑयल अप्लाई करें तो इस बॉटल में से ऑयल निकाल लीजिए और यूज़ कर लीजिए। तो अब मैंने सारे हेयर ऑयल को इस बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लिया है और अब मैं इसमें ऐड करूँगी विटामिन ई के कैप्सूल्स। तो मैंने यहाँ पर सिक्स विटामिन ई के कैप्सूल्स निकाल कर रख लिए हैं। अगर आपको सेफ्टी पिन से विटामिन ई के कैप्सूल्स के अंदर का जो ऑयल होता है उसको निकालने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप सीज़र की हेल्प से विटामिन ई के कैप्सूल्स को ऊपर से थोड़ा सा कट कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, उसके अंदर का जो ऑयल है वो ईजिली निकल जाएगा।
तो अब विटामिन ई के कैप्सूल्स को डालने के बाद मैंने बोल से इस कंटेनर के अंदर सारे ऑयल को इसके अंदर ट्रांसफ़र कर लिया है और इस तरीके से हम इसे शेक कर लेंगे। और फिर जब भी हमें ज़रूरत होगी हेयर ऑयल अप्लाई करने की, हम इस कंटेनर में से ऑयल को बाहर निकाल लेंगे और अपने हेयर में अप्लाई कर लेंगे।
तो अब बात करते हैं हेयर ऑयल अप्लाई करते समय होने वाली कुछ मिस्टेक्स की, जो जनरली लोग हेयर ऑयल अप्लाई करते समय करते हैं। पहली मिस्टेक्स हम लोग क्या करते हैं कि जब हम हेयर ऑयल अप्लाई करते हैं तो हम उसे अपनी स्कैल्प में अप्लाई तो कर लेते हैं, लेकिन उससे मसाज नहीं करते हैं। ये बिल्कुल गलत प्रोसेस है। आप जब हेयर ऑयल अप्लाई करें तो उसके बाद हमें अपने स्कैल्प में उसे अच्छे से मसाज कर लेना चाहिए। इससे क्या होगा, ब्लड सर्कुलेट होगा और आपके बालों को नमी मिलेगी। दूसरी मिस्टेक्स हम लोग क्या करते हैं कि जब हम लोग ऑयल अप्लाई करते हैं तो उसे अपने हेयर लेंथ पे अप्लाई नहीं करते हैं। ये भी बिल्कुल गलत प्रोसेस है। आप जब हेयर ऑयल अप्लाई करें तो उसे अपने स्कैल्प में आपको अप्लाई करना है, उसे मसाज भी करना है, फिर उसके बाद अपने जो हेयर की लेंथ है उन पर भी उस ऑयल को अप्लाई करना है। थर्ड मिस्टेक हम लोग क्या करते हैं कि जब हम ऑयल अप्लाई करते हैं तो हम बहुत ज़्यादा ऑयल अप्लाई करते कर लेते हैं। आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा ऑयल अप्लाई करेंगे तो आपको ज़्यादा शैम्पू यूज़ करना पड़ेगा और इससे आपके बाल और भी ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे। तो आपको सिर्फ उतना ही ऑयल अप्लाई करना है जितना कि आपके बालों के लिए सफिशियंट हो। फोर्थ मिस्टेक्स हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग अपने बालों में, जब बालों में डर्ट होती है उस समय अक्सर हेयर ऑयल अप्लाई करते हैं। हमें ऐसा भी बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि जब बालों में पहले से ही गंदगी होगी और ऊपर से हम ऑयल अप्लाई कर लेंगे तो वो डर्ट बालों में चिपक जाएगी।
तो अब बात कर लेते हैं ऑलिव ऑयल के बारे में, जिसको कि जैतून का तेल भी कहा जाता है। ऑलिव ऑयल के अंदर विटामिन के और विटामिन ई दोनों पाए जाते हैं, जो कि बालों को मॉइस्चराइज करने के लिए कंडीशनर के रूप में काम करते हैं। जैतून के तेल के अंदर ओमेगा सिक्स फैटी एसिड पाया जाता है, जिसके कारण यह बालों को लंबा और घना करने में भी हेल्प करता है। ऑलिव ऑयल के अंदर ऑल यूरोपिन पाया जाता है, जो कि हेयर की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए काफ़ी अच्छा होता है। आप दो मुँहे बालों की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो आप ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कीजिए, इससे आपके बालों में काफ़ी अच्छा असर पड़ेगा। कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल। नारियल के तेल को यूज़ करने से प्रोटीन की कमी को पूरा किया जा सकता है। नारियल के तेल में लॉरिक एसिड पाया जाता है। स्कैल्प में आने वाला सूखापन और रूखे बालों की प्रॉब्लम से बचने के लिए नारियल के तेल का यूज़ बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है। अगर आपके बालों में डेंड्रफ रहता है और आप डेंड्रफ से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो आप एक बोल के अंदर कोकोनट ऑयल ले लीजिए, उसे थोड़ा सा गर्म कर लीजिए, साथ ही लेमन जूस की कुछ ड्रॉप्स उसके अंदर ऐड कर लीजिए और फिर उसे अपने बालों में अप्लाई कर लीजिए। इससे आपको रूसी की प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा।
तो अब बात करते हैं कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी के तेल की। कैस्टर पौधे के बीज को दबाने से इससे एक ठंडा चिपचिपा पदार्थ निकलता है, जिससे कि इसका तेल बनाया जाता है। कैस्टर का पौधा सिर्फ इंडिया व अफ्रीका के कुछ खास जंगलों में ही पाया जाता है। इसके इस्तेमाल से बालों व स्किन की काफ़ी प्रॉब्लम से छुटकारा पाया जाता है। अगर आप अपनी आईब्रोज व आईलिड को घना करना चाहते हैं तो आप कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल कीजिए, इससे आपको काफ़ी जल्दी फ़ायदा मिलेगा। कैस्टर ऑयल के अंदर एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जो कि बालों में होने वाले इन्फेक्शन को रोकती हैं। कैस्टर ऑयल ना सिर्फ आपके स्कैल्प को हाइड्रेट रखेगा बल्कि इन्फेक्शन को भी कम करने में हेल्पफुल रहता है। विटामिन ई बालों को एंटीऑक्सीडेंट प्रदान करके स्ट्रेस से पैदा होने वाले टॉक्सिन के असर को कम करता है। अगर आपके बाल उम्र से पहले ही सफ़ेद होने लगे हैं तो इसे प्री मैच्योर हेयर ग्रेइंग कहते हैं। ऐसी कंडीशन में आप विटामिन ई के कैप्सूल्स का यूज़ कीजिए। कई महिलाओं में देखा गया है कि उनके बाल एक लंबाई के बाद बढ़ना बंद हो जाते हैं। ऐसा बालों में पोषक तत्वों की कमी से होता है, क्योंकि बाल और नाखून दो ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि ज़िंदगी भर बढ़ती रहती हैं। अगर आपके बाल बहुत झड़ रहे हैं तो आज ही विटामिन ई के कैप्सूल का उपयोग करना शुरू कर दीजिए।